सोर्य अस्त किस समय घर की बहु बेटी घर के गव घर की गाए भी यहां तक करते दूद भी लच्छमी भी शाम के समय किसी को ना जाए बहु बेटी भी किसी कहां शाम के समय ना जाए हमारे घर की लच्छमी हमारे घर में रहे संद्या का समय ऐसा होता है शाम का समय कि गाए भी चरकर घर की हो रहा है आती है गौवे भी अपने ठिकाना पाती है पशु उपक्ची पर एक आज का फेशन ऐसा हो गया राम ये बेटियां ये बौवें अपनी सहली को फोन लगा कर करती है किती वज़े चलेगी साड़े पांच तक चलते हैं शाम के समय हाओ ठीक है शाम के समय घर छोड़ कर रुपिया खर्च करने के लिए जा रहे है या सास्त कर आई शाम के समय तो एक चुक भी अगर मांगने आए तो ना दिया जा लेली तो खट पर भूल कर भी बेट जाते हैं उनके शरीर में बिमारी बनी रहती है चाहे वो पचास डाक्टर बदल लें चाहे वो पचास जगहां पर जाकर दिखा लें चाहे कितनी भी आबूशन मोती रतन मानिक बदल बदल कर पहन लें तो भी उसके शरीर में कश्ट रहेगा जिस व्यक्ति को बहुत ज्यादा बिमारी रहती हो शरीर में बहुत कश्टो हो टेवलेट खा खा कर जिंदगी निकल रही हो बिमारी डॉक्टर का पीछे नहीं छूट रहा हो तो शिव महा पुरान विश्णु पुरान और इसकंद पुरान में जो पुर्शुत्तम कथाव का अधिक मारत घर के बाहर अर्थाथ घर के अंदर के बाहर जो चोखट होती चोखट से थोड़ा सबार बिल्कुल चोखट पर नहीं बैटना थोड़ा सबार नौमी तिथी के दिन शाम के 6 से 6.5 के बीच में 21 बार जो व्यक्ति बिमार रहता है उसके सिर्थ से नीचे की और नरसीन भगवान का इस्मर्ण करकर जिस अधिक मास में जिस तिथी को उतारा कर रहे हो तिथी का नाम लेकर उस हश्विन अधिक मास का नाम लेकर जो व्यक्ति का उतारा कर रहे है उसका नाम और गोतर लेकर 21 बार जो उतार कर उस दिये को घर के ही चोखट पर रग देता है उस व्यक्ति की बिमारी छूट जाती है महाराज वो रोगीला नहीं रहता रोग से ग्रस्त नहीं रहता दवाई गोली उसकी छूट दिये कभी ये डाक्तर को दिखा लो कभी वो डाक्तर को दिखा लो कभी यहाँ दिखा लो वह महां दिखा उसे चुटका राम दिखा है ना उमी दिखे चाहे शुकल पक्षकी हो चाहे प्रिश्न पक्षकी हो नौमी की रातरी के बारा बजे या दस्मी की रातरी के बारा बजे गी का दिया हतेली में रखकर दर्वाजे के बाहर उस दिये को हतेली में रखकर चंदर का दर्शन रातरी के बारा बजे दिये की लो में चंदर का दर्शन करते हैं उससे जोद प्रवल होती हैं भारे या तो कर ले होगा वो जोती में चंदर का इस्मिन कीया जाता है सिन या चार दिन में जोतेंонов का करम बढ़ना परारण मों खोता है हिंदू धर्म में सास्त्र प्रमानित कहता है माराज तुलसी का दल बेल पत्र दुर्वा शमी का पत्र अगर नक से तोड़ दिया जाए तो भगवान को समर्पित नहीं हो शिव महापुरान तो यहां तक कहती है कि कोई से भी महिने में कोई सीवी घड़ी में कोई से भी पल में अगर आपने नक से कोई समगरी तोड़ कर भगवान को समर्पित करिये भगवान उसको सिकार नहीं करता सिकार नहीं करे कईयों की आदत रहती है तुलसी का दल भी तोड़ेंगे तो नक से तोड़ दें दंडी नक से तोड़ देना, बेल पात्री की दंडी नक से तोड़ देना, नहीं, दुख है, अकलीफ है, नोकरी नहीं लग रही, सर्विस नहीं लग रही, वेपार नहीं चल रहा, पैसा नहीं आ रहा, मांसिक टेंशन बना हुआ, कुछ गोई नहीं रहा, तो क्यों बटक रह वहाँ गए उनसे पूझ लिया, मूटी बता तो कौनसी पहन लिया, वह लिया, वह लिया, पुगराज पहन लिया, मौती पहन लिया, नीलम पहन लिया, पन्ना पहन लिया, गौमेट पहन लिया, सब कुछ पहन लिया, सारे तरह के कपड़े बदल लिया, सारे बाबा जोगी ब पाई करकर देखना सायद मुझे उम्मीद है जिंदगी भर तो दुख जेलोगे नहीं सुख इतना जीलोगे सुख का नुभव इतना होगा कि दुख कहां गया मालूम ही नहीं पड़ेगा जी मुझे उम्मीद मेरे विश्वनात की कृपा अगर हो गई बस उसका अनमोधन करो उसका इसमरण पाच बेर बोर जो खाते हैं बेर जो बजार में आते बोर जो आते खाने वाले पाच बेर पाच जो जो जनते हूं वो जो हावन में डलती है पाच जो पाच स्वेट पुष्प पाच कमल गटे पाच काली मिर्च अपनी कामना करकर ठीक दोपाहर के बारा वजे आश्विन अधिक मास की शिवरात्री के दिन भगवान शंकर के शिवलिंग पर चड़ाओ जोली पसार का निवेदन करो और बाबा को ग्यारा दीप गी के दिये ग्यारा शिवजी के सामने जला दो बापी साओ शाम के समय जाकर एक चों मुखी दिया भागवान संकर के मंदिर के सामने चोखट की बिल्कुल भी चुमभी सम्मुक में जला कर आजाए जिंदगी में कभी दुख नहीं दिलेगा ये इश्वास रखना शिवपूर देगा तभी खजाने में कमी नहीं इसकंद पुराण नर्वदा पुराण लिंग पुराण इन पुराणों में बड़े सुन्दर सुन्दर उपाय जो लिखेगा है उसको बस समझना है उसको केवल अपने जिंदगी में उतारना है रोग हो गया गुरुजी बहुत तुखी है बिमारी इने केंसर ने घेल गया किड़नी लीवर खराब हो गया हम तो त्रिजुगी नारेन भी ना जा सकते हम पांडु पिश्वर ही ना जा सकते आप तो एसा उपाय बता दो जो घर में कर लें बताऊंगा उसका भी उपाय ब क्या करेगा काल भी कलकता में बताया था मोधी परिवार का एक चरीत कि मर्गर भी जिन्दा कर देता है वो देवधी देव महादेव हो सकता है जो मर्ग देव पर भी विजय प्रात्य कर सकता है वो देवधी देव महादेव हो सकता है जो यमराज को भी मार दे वो देवधी केवल विश्वनाति हो सकता है, मेरा शंभू, मेरा शंकत, मेरा द्रकाल दर्शी, मेरा केलाशी, मेरा लिदाशी, कोई दूसरा नहीं।